नमस्कार, मैं हूँ विद्यासागर, स्वागत है आप सभी का उत्तर प्रदेश विशेष में। तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का यूपी दौरा कल है। यूपी के मंत्रियों के साथ बैठक करेंगे अमित शाह। चुनाव के लिए प्रत्याशियों के चयन को लेकर बातचीत होगी, रूपरेखा तैयार किया जाएगा। गृह मंत्री के Lucknow आगमन को लेकर तैयारियाँ पूरी हो गई है। एयरपोर्ट आने जाने वाले रास्ते पर बैनर लगा दिए गए हैं। तो एक बार आपको फिर से बता दें, उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर तमाम रणनीतियों पर काम करते हुए लगातार बीजेपी अपने चाणक्य यानी अमित शाह जो देश के गृह मंत्री हैं, कल वो Lucknow आ रहे हैं। दरअसल इससे पहले भी जब वो आए थे उन्होंने टास्क दिया था प्रत्याशी से लेकर जितने भी मौजूदा विधायक हैं या फिर मिनिस्टर हैं, उन तमाम लोगों के बारे फीडबैक लेंगे अमित शाह और रणनीति पर विचार करेंगे, रणनीति पर चर्चा होगी, प्रत्याशियों की लिस्ट पर, प्रत्याशी की सूची पर, या फिर यह भी कहा जा सकता है कि दो तीन महीना पहले जो चर्चा हुई थी कि जिन जिन विधायकों के परफॉर्मेंस अच्छे नहीं रहे, नहीं रहे उन विधायकों उन विधायकों के टिकट काटे भी जा सकते हैं। उन तमाम मुद्दों को लेकर कल चर्चा होने वाली है अमित शाह के साथ। आगे बढ़ते हैं। वहीं अमित शाह के दौरे से पहले केंद्रीय मंत्री और यूपी चुनाव प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान Lucknow पहुँचे हुए हैं। धर्मेंद्र प्रधान और राधा मोहन सिंह ने बीजेपी कार्यालय में संगठन की बैठक की है, जिसके बाद धर्मेंद्र प्रधान ने संबोधित भी किया। क्या कुछ कहा, सुनिए।
ई कॉमर्स, ऑनलाइन शॉपिंग ये आज दुनिया जिंदगी की हिस्सा बन चुकी है। 21वीं सदी में ये internet of thing, machine learning, ये सब पाठ्य पुस्तक नहीं बचा है। आप सभी लोग फेसबुक में हो। आपकी फेसबुक आपकी व्यक्तित्व की एक आईना है, क्योंकि आपकी फेसबुक में आप जो देखते हो, आपकी रुचि को फेसबुक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से वो इंटेलिजेंटली पकड़ लेता है, फिर उसी प्रकार की चीज को आपके पास भेज देता है। ई कॉमर्स, ऑन।
तो यूपी दौरे पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह प्रदेश की चुनावी नब्ज टटोलेंगे। पीएम मोदी ने पूर्वांचल में चुनावी अभियान को धार देने के लिए अमित शाह अवध के इलाके में बीजेपी के सियासी समीकरण को दुरुस्त करने की कवायद भी करेंगे। और इस मुद्दे पर केंद्रीय राज्य मंत्री एसपी सिंह बघेल ने News1India से बातचीत करते हुए क्या कुछ कहा, सुनिए।
साल में उत्तर प्रदेश में विधानसभा के चुनाव है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए केंद्रीय राज्य मंत्री एसपी सिंह बघेल जी हैं। सर, अमित शाह जी का भी कल उत्तर प्रदेश में दौरा हो है, कितना अहम दौरा है और किन चीजों को लेकर आज कल बैठक होगी?
सभी दौरे अहम होते हैं, अगर बात अहम ना हो तो दौरा ही ना हो।
और वो भी उत्तर प्रदेश के चुनाव की पूर्व संध्या पर लगभग अब चुनाव की दो तीन महीने बाकी हैं। ऐसे में हमारे बहुत ही लोकप्रिय गृह मंत्री जिनके नेतृत्व में 2014 में ही उत्तर प्रदेश में तिहत्तर एमपी आए थे, तो कल वो Lucknow का दौरा कर रहे हैं और सभी लोग अपेक्षित लोगों को बुलाया गया और मैं उनका स्वागत करता हूं उत्तर प्रदेश की धरती पे।
सर, सभी पार्टियां प्रबुद्ध जन सम्मेलन कर रही है, ऐसे में आज ओबीसी को लेकर भी भारतीय जनता पार्टी बैठक कर रही है। क्या लगता है सर कि गैर यादव ओबीसी या यादव ओबीसी यादव वोट बैंक में आप लोग सेंधमारी कर पाएंगे, क्योंकि कोर वोटर माना जा रहा है, जाता है यादव समाज अक्सर समाजवादी पार्टी का।
हमारे कई विधायक यादव हैं, हमारे उत्तर प्रदेश में मंत्री भी यादव हैं, भारत सरकार के मंत्रिमंडल में भी कई यादव लोग हैं। भारतीय जनता पार्टी जात आधारित राजनीति नहीं करती है, लेकिन जातियों का सम्मान करती है। उसी के सम्मान के तहत उत्तर प्रदेश में इस प्रकार के सम्मेलन हो रहे हैं।
प्रियंका गांधी अब की बार यूपी चुनाव को लेकर काफी एक्टिव नजर आ रही है। लखीमपुर और किसान आंदोलन के नाम पर आप लोगों को अक्सर घेर रही है, लगातार ऐलान कर रही है, चाहे वो स्कूटी देने का ऐलान हो, स्मार्टफोन देने का ऐलान हो या अब 10 लाख तक का फ्री इलाज करने का ऐलान कर दिया उन्होंने।
प्रियंका गांधी जब से बालिग हुई हैं और राजनीति में आई हैं, वो दो ही लोकसभा पे काम करती थी। यहाँ से उनका चार्टर्ड प्लेन उड़ता था जो फुर्सतगंज हवाई अड्डे रायबरेली पे उतरता था और रायबरेली अमेठी में हमेशा वो काम करती थी। मुझे दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि वो अमेठी भी अपने भाई की परंपरागत सीट और खानदानी सीट को नहीं बचा पाई, इसलिए उनकी बातों को उत्तर प्रदेश में कोई गंभीरता से नहीं ले रहा है।
धन्यवाद सर। ये थे हमारे साथ केंद्रीय राज्य मंत्री एसपी सिंह बघेल जी, जिनका साफ तौर पे कहना है कि कहीं ना कहीं ये जो थाने खुल रहे हैं तो इससे क्राइम कंट्रोल होगा। वीडियो जर्नलिस्ट लोकेश के साथ पीयूष तिवारी, नई दिल्ली।
अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के लिए श्रीलंका के राजदूत और दो मंत्री अशोक वाटिका का पत्थर लेकर रामलला दरबार पहुंचे और राम दरबार में अशोक वाटिका की शिला को समर्पित किया, जिसके बाद श्रीलंका का डेलीगेशन Lucknow पहुंचा और सीएम योगी से मुलाकात की। इस दौरान सीएम योगी ने श्रीलंका के डेलीगेशन को ओडीओपी योजना के तहत गिफ्ट भी सौंपा। हरदोई पहुंचे सुभाषपा अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर ने बीजेपी पर निशाना साधा है और कहा कि इन्होंने विकास किया, रेलवे बेच दिया, बैंक बेच दिया, एलआईसी बेच दी, बीएसएनएल बेच दिया, कोयले की खदान को भी बेच दिया। देश के प्रधानमंत्री ने नारा दिया था, जो हवाई चप्पल पहनकर चलता है उसको मैं हवाई जहाज में चलाऊंगा। क्या कुछ कहा, सुनिए।
भ्रष्टाचार में विकास हुआ है कि श्मशान घाट से लाश गांव में गई है। पचहत्तर साल की आज़ादी में इन्होंने इतना विकास किया है कि श्मशान घाट से लाश गांव गई है, अब तक गांव से लाश श्मशान घाट जाती है। ये इनका विकास है। ये झूठ बोलने में एक नंबर का विकास बोलते हैं। ये भारतीय जनता पार्टी के लोग नारा दिया था समाज को कि हमारी सरकार बना दो, पंद्रह पंद्रह लाख देंगे। झूठ बोलने में विकास है। इन्होंने वादा किया था कि हम हर साल दो करोड़ नौजवानों को रोजगार देंगे। ये झूठ बोलने में एक नंबर है, इनका विकास है।
मऊ में हुई सुभाषपा की रैली को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है। भीड़ इकट्ठा करने के लिए पैसे बांटे गए थे, रुपये बांटकर लोगों को रैली में बुलाया गया था। मऊ के ही एक डॉन के लोग आ, बांट रहे थे लोगों को पैसे। News1India के पास एक्सक्लूसिव वीडियो जो हम इस वक्त आपको दिखा रहे हैं। हालांकि News1India इस वीडियो की पुष्टि नहीं करता है। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव भी इस रैली में शामिल हुए थे। तस्वीरों में आप देख सकते हैं ये वायरल वीडियो। मऊ में अभी-अभी सुभाषपा के स्थापना दिवस के मौके पर लाखों की भीड़ इकट्ठा हुई थी और इस भीड़ के जरिए आ, एक हुंकार भरी गई। लेकिन जो तस्वीरें सामने आई उसमें यह कि यह भीड़ पैसे के बल।
पाँच सौ रुपये मांग रहा
वह मुजफ्फरनगर में योगी सरकार ने अपराधियों पर लगातार कस रहे शिकंजे के चलते अपराधी अब अपराध से तौबा करने लगे हैं। मुजफ्फरनगर के मंसूरपुर थाना परिसर में भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला। लगभग दर्जन भर गोकश हाथ जोड़कर थाने पहुंचे और माफी मांगते हुए कोतवाली प्रभारी मुकेश गौतम के समक्ष भविष्य में गौकशी न करने की कसम खाई। उन्होंने कोतवाली प्रभारी से यह भी दावा किया है कि गांव में उनके अलावा भी अगर कोई गौकशी करते पाया गया तो वह उसकी सूचना भी पुलिस को देंगे और उसकी गिरफ्तारी में मदद भी करेंगे। कोतवाली प्रभारी मुकेश कुमार गौतम ने सख्त चेतावनी दी कि गोकशी की शिकायत पर किसी को भी बख्शा नहीं जाएगा। आपको बता दें कि मुजफ्फरनगर की कमान एसएसपी अभिषेक यादव ने जब से संभाली है तब से अपराधियों पर पूरी तरह से नकेल कसी हुई है। और इसी के साथ ही उत्तर प्रदेश विशेष में बस इतना ही, लेकिन आप बने रहें News1India के।